कोरोना महासंकट के बीच मोर्चा सर्च ऑपरेशन, तबलीगी जमात के कार्यक्रम से लौटे लोगों की देश भर में तलाश। क्योंकि मरकज से निकाले गए 24 लोगों के कोविड 19 से पीड़ित होने की पुष्टि हो चुकी है। ऐसे में देश भर में कोरोना संक्रमण के मामलों में तेजी आने का खतरा बढ़ गया है। यही वजह है कि अब न सिर्फ धर्म प्रचार में लगे इन देशी विदेशी मुसलमानों की तलाश में देश भर में छापामारी का अभियान चल रहा है, जबकि उन लोगों का पता भी लगाया जा रहा है जो कार्यक्रम में शिरकत कर लौट रहे जमातियों के साथ ट्रेनों में सफर किए थे। आइए जानते हैं देश भर में जारी सर्च ऑपरेशन में अब तक कितने कहां सफलता मिली है। राजस्थान में मेवात के कांवा इलाके के मदरसों से आए जमातियों की तलाश के लिए जिला कलेक्टर के निर्देश पर सर्च ऑपरेशन चलाया गया है। मंगलवार की देर रात को पहाड़ी उपखंड के गांव जोधपुर से 16 लोगों को स्वास्थ्य परीक्षण करने के बाद जिला अस्पताल भिजवा दिया गया। साथ ही दो जमाती को नौनेरा गांव से जिला अस्पताल भिजवाया गया है। नई दिल्ली से लौटे तबलीगी जमात के 10 लोगों की जम्मू में पहचान कर ली गई है। इन सभी ने दिल्ली में जमात के जोड़ कार्यक्रम में हिस्सा लिया था। इन 10 लोगों में नौ हैदराबाद के हैं। अधिकारियों ने बताया कि उन्हें आइसोलेशन में रखा गया है। जम्मू कश्मीर पुलिस के कर्मियों ने इन लोगों की पहचान की और उन्हें जम्मू के बाहरी क्षेत्र में भटिंडी भेजा गया है। अधिकारियों ने बताया कि एक से पंद्रह मार्च तक आयोजित हुए तबलीगी जमात के कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले लोगों पर पुलिस बल की खुफिया विभाग की नजर है। आंध्र प्रदेश में मंगलवार की रात से कोरोना वायरस के तैंतालीस नए मामले सामने आए हैं, जिसमें राज्य में कुल मामलों की संख्या सतासी हो गई है। सरकार ने यह जानकारी दी। इस मामलों में ज्यादातर नई दिल्ली में आयोजित तबलीगी जमात के कार्यक्रम में शामिल होकर लौटे थे। बुलेटिन में कहा गया है कि मंगलवार की रात नौ बजे से तीन सौ तिहत्तर नमूनों की जांच की गई और बुधवार की सुबह नौ बजे तक 330 मामलों की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। कोरोना वायरस के कारण देश भर में जारी बंद के बीच मंगलवार को यूपी के प्रयागराज में काटजू रोड स्थित शेख अब्दुल्ला मस्जिद में सैंतीस लोग मिले, जिनमें इंडोनेशिया के सात नागरिक हैं, जबकि केरल और पश्चिम बंगाल का एक एक व्यक्ति शामिल है। इन लोगों में केरल और पश्चिम बंगाल से एक एक व्यक्ति शामिल हैं। इन्हें जॉर्ज टाउन स्थित कमला भवन में आइसोलेशन में रखा गया है। एसपी सिटी ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि शेख अब्दुल्ला मस्जिद में स्थित मुसाफिरखाना में ये लोग 22 मार्च से ठहरे थे, जिसमें से नौ लोग ऐसे हैं जो दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज में तबलीगी जमात में शामिल हुए थे। उन्होंने बताया कि तबलीगी जमात में शामिल लोग ट्रेन से 22 मार्च को प्रयागराज आए और इन मस्जिदों में ठहरे। मस्जिद के प्रबंधक ने पुलिस और प्रशासन को इनकी जानकारी नहीं दी, इसलिए मस्जिद के प्रबंधक वसीम के खिलाफ एमआरआई दर्ज की गई है। पुलिस ने एहतियात के तौर पर अन्य धार्मिक स्थल, धर्मशाला और होटलों में भी तलाशी शुरू कर दी है। दिल्ली के निजामुद्दीन में हुए तबलीगी मरकज में बिहार के छियासी लोग शामिल थे। डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने बुधवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि विदेश से आए सत्तावन लोग भी इसमें शामिल हुए थे। डीजीपी ने कहा कि उन सभी की जांच होगी और नजर रखी जाएगी। पांडे ने कहा कि पुलिस दूसरे राज्यों के संपर्क में भी है, इन सभी को ट्रेस किया जा रहा है। मुख्य सचिव दीपक कुमार ने कहा कि मरकज मामले को लेकर सरकार गंभीर है। उन्होंने बताया कि अभी तक एक लोगों की लिस्ट आई है और सभी की तहकीकात कराई जा रही है। पटना के सत्रह और बक्सर के तेरह लोगों को चिन्हित किया जा चुका है, शेष की तलाश की जा रही है। उन्होंने कहा कि आज शाम तक अधिकांश को ट्रेस कर लिया जाएगा। कि जिन लोगों को हिंदपीढ़ी की मस्जिद से रविवार की रात हिरासत में लिया गया था, नजदीक के अरियांकुप्पम गांव के निवासी हैं।